दोस्तों कैसे हो आज की वेकेंसी काफी खास है आज हम बात कर रहे हैं जिस वेकेंसी की वो आईए सिक्षकों के लिए यानि के टीचर्स के लिए यहाँ पर 778 पोस्ट है और यहाँ पर 10 ग्रेजवेट टीचर की वेकेंसी है जिसके लिए 12 पास ग्रेजवेट बेड डेलेड यह सारे लोग apply कर सकते हैं और यहाँ पर IUC मार 18 से 42 साल All India से candidates apply कर सकते हैं male or female दोनों ही apply कर सकते हैं इस vacancy के लिए apply करने का last date है 25 March 2019 और इसके लिए salary मिलती है starting salary 44,900 रुपय पर मन्त तो दोस्तों चलिए जानते हैं इस vacancy के complete details और आपको बताते हैं कि आप इसके लिए कैसे apply कर सकते हैं लेकिन उससे पहले attendance लगा दे वीडियो को like कर दे अपनी दोस्तों के साथ facebook पे whatsapp पे हर जगा share कर दे और अगर आप नए महमाने तो हमारे चैनल को subscribe कर ले साथी अगर आप private job ढूंड़े अपने locality में अपने state में तो आप हमारे टेली ग्राम ग्रूप वह फेस्बुक पेज को like कर दे हम वहाँ पे private jobs भी बताते हैं चलिए जानते हैं इस vacancy के complete details दोस्तों finally हम आचुके अपने website पर और इस vacancy के लिए like का aim रखते हैं 500 तो please like कर देना यहाँ पर recruiting body है हरियाना staff selection commission यानि की hsse total vacancy यहाँ पर 778 है और post का नाम है tgt sanskrit application mode यहाँ पर online है और job type है permanent basis पे salary यहाँ पर मिलती है 44,900 रुपै से लेकर 1,42,400 रुपै पर month अगर application fees की बात करें तो यहाँ पर all India से candidates supply कर सकते हैं all India male of female के लिए application fees से 1,5 रुपै वही female of haryana resident only के लिए 75 रुपै मात्र वहीं SCBC candidates के लिए application fees से male के लिए 35 रुपै वहीं female के लिए 18 रुपै वहीं ex-serviceman of haryana के लिए बिल्कुल free application fees अगर हम बात करें आयू सीमा के तो आयू सीमा है 18 से 42 साल अगर qualification की बात करें तो इसके लिए apply कर सकते हैं BA with at least 50% marks वाले candidate साथी संस्कृत आपका elective subject होना चाहिए साथी 2 साल का diploma होना चाहिए elementary education में तभी आप apply कर सकते हैं या फिल BA होना चाहिए साथी 50% marks होना चाहिए साथी आपको संस्कृत elementary subject होना चाहिए elective subject साथी आपने अगर BA कर रखा है तो भी आप apply कर सकते हैं या फिल BA है आपका 45% marks है साथी 50% marks है संस्कृत में as an elective subject साथी एक साल का BA है तो भी आप apply कर सकते हैं साथी अगर आपने बारवी पास कर रखा है 50% मार्क्स के साथ और आपने चार साल का बी एलेट कर रखा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए सेलेक्शन बेश रेटेन एक्साम पर जॉब लोकेशन रहेगी हरियाना और अप्लाई करने का डेट है 22 फरवरी से लेकर 25 मार्क्स के बीच में और अप्लाई करने का लिंक सो कर रहा है दोस्तो इस वैकेंसी को अप्लाई करने का लिंक आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम ग्रूप में वह फेस्बुक पेज पे तो आप जरूर से हमारे टेली ग्राम ग्रूप या फेस्बूक पेज को जॉइन कर लिए